नमस्कार, आप देख रहे हैं JJN News और मैं हूं आपके साथ निशा उप्रेती। तो दिन भर की तमाम खबरों के बाद अब वक्त हो चुका है हल्द्वानी की मुख्य खबरों का। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आज़ादी का अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत हल्द्वानी में आयोजित कार्यक्रम का उद्घाटन केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने किया। गुरुवार को भूमिया बैंक्वेट हॉल में आयोजित कार्यक्रम में पूर्व सैनिकों ने सैनिकों के बच्चों के लिए हॉस्टल बनाए जाने, कैंट एरिया की भूमि सेना को हस्तांतरित होने और पेंशन संबंधी समस्याओं को उनके सम्मुख उठाया। कमलुआ गांजा में पूरनपुर नैनवा सड़क डामरीकरण के बाद 15 दिन में ही क्षतिग्रस्त हो गई। जब इसकी शिकायत हुई तो बुधवार को जांच अधिकारियों ने सड़क का निरीक्षण किया। वहीं निर्माण एजेंसी मंडी परिषद ने काम पूरा होने तक भुगतान रोक दिया है। डीजीपी अशोक कुमार ने जनता दरबार में पुलिस को 7 दिन के भीतर आरोपियों को पकड़ने के निर्देश दिए थे, जिसे हल्द्वानी पुलिस ने पूरा कर दिखाया है। शहर छोड़कर भागे जालसाज को पुलिस ने बुधवार को गिरफ्तार कर लिया है। आज उसे कोर्ट में पेश कर जेल भेज दिया गया है। आज रामलीला मैदान हल्द्वानी में नुपुर शर्मा के समर्थन और कन्हैया लाल की हत्या के विरोध में हिंदू समाज द्वारा एक विशाल रैली का आयोजन किया गया, जिसमें शहर के कई अन्य संगठनों के लोगों ने भी हिस्सा लिया। ये भगवा रैली हल्द्वानी के रामलीला ग्राउंड से जिलाधिकारी कार्यालय तक गई, जहां समस्त हिंदू समाज के लोग उपस्थित रहे। गलापार स्थित नवसर्जित डिग्री कॉलेज के लिए प्रस्तावित भूमि का गुरुवार को उच्च शिक्षा विभाग, वन विभाग, लोनिवी और कार्यदायी संस्था मंडी परिषद द्वारा संयुक्त निरीक्षण किया गया। इस दौरान अफसरों ने वन भूमि हस्तांतरण कार्रवाई में तेजी लाने को कहा। तो हल्द्वानी की मुख्य खबरों में आज के लिए इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। नमस्कार।